इस वीडियो में आपको class 6 maths का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट की वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube channel MS Education TV के ऊपर जाके देख सकते हैं। सबसे पहले इंस्ट्रक्शन यानी कि निर्देश। इसमें फर्स्ट पॉइंट है ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी, यानी कि जितने भी क्वेश्चन दिए गए वो सभी आपको करने जरूरी हैं। नेक्स्ट पॉइंट, क्वेश्चन 1 से लेकर 8 तक आपके एक एक नंबर के क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट पॉइंट, क्वेश्चन 9 और 10 आपके दो दो नंबर के क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट पॉइंट, क्वेश्चन 11 आपका 3 नंबर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट पॉइंट, क्वेश्चन जो 12 है ये आपका 5 नंबर का क्वेश्चन है। Question first, 1 billion is equal to, यानी कि आगे यहाँ पे ब्लैंक दिया गया है, खालिस्तान दिया गया है, तो 1 बिलियन किस, बिलियन किसके बराबर होता है? 100 करोड़ के, यानी कि 100 करोड़ के। बी ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन 2, सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी है? Which is the smallest whole number? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 0। 0 क्या आती है? सबसे छोटा होल नंबर है, तो इसमें बी ऑप्शन राइट होगा 0। क्वेश्चन 3, 45 इनमें से कौन सी संख्या का गुणज है? 45 is multiple of which of the number, यानी कि 45 किसकी टेबल में आता है? तो ये 9 की टेबल में आता है। बी ऑप्शन क्या होगा यहाँ पे? राइट। क्वेश्चन 4, संख्या 5 व 7 का महत्व समापवर्तक क्या होगा, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो यहाँ पे 5 के फैक्टर बनेंगे 1 और 5, 7 का फैक्टर बनेगा 1 और 7, तो इसमें कॉमन फैक्टर हाईएस्ट कौन सा है? 1 है, तो इनका जो एचसीएफ आएगा क्या आएगा? 1। ए ऑप्शन राइट होगा। Question 5, in which of the following expression prime factorization has been done, यानी कि इनमें से जो है किसके अंदर जो है प्राइम फैक्टराइजेशन की गई है, यह हमें बताना है। तो प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होती है, यानी कि ऐसे नंबर जिनके हम और फैक्टर नहीं कर सकते। तो देखिए 24 के अंदर जो है 4 और 6 है, तो 4 और 6 प्राइम नंबर नहीं होते, कैसे नंबर होते हैं? कंपोजिट, क्योंकि 4 को हम 2 मल्टीप्लाई 2 लिख सकते हैं, 6 को 2 मल्टीप्लाई 3। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे पहला ऑप्शन कैंसिल, 56 की अगर बात करें तो 7 जो 14 ये आपका प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि इसको हम 2 मल्टीप्लाई 7 लिख सकते हैं। इसी प्रकार ये बी भी कैंसिल, डी भी कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि 9 दे रखा, 9 को हम 3 मल्टीप्लाई 3 लिख सकते हैं। तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना C option, seven T is equal to two multiply five multiply seven. Question 6, दो दिए गए बिंदुओं में से होकर कितनी रेखा खींची जा सकती है? यदि अपने पास दो पॉइंट दे रखे हैं तो इनसे हम कितनी लाइन खींच सकते हैं? अगर हम स्केल स्केल रख के इसके अंदर से लाइन खींचेंगे तो हम दो पॉइंटों से केवल एक ही लाइन खींच सकते हैं। और अगर एक पॉइंट से कोई पूछ ले तो एक पॉइंट से हम जो है इनफाइनाइट लाइन खींच सकते हैं। ठीक है, अगर कोई एक पॉइंट से आपसे पूछे तो एक पॉइंट से हम इनफाइनाइट लाइन खींच सकते हैं, लेकिन दो पॉइंटों से केवल एक ही लाइन खींची जाएगी। क्वेश्चन 7, एक और 10 के बीच सबसे बड़ी अभाज्य संख्या बतानी है। Which is the greatest prime number between 1 and 10? 1 और 10 के बीच में जो है ग्रेटेस्ट या प्राइम नंबर बताना है। तो 1 और 10 के बीच में अगर हम प्राइम नंबर की बात करें तो प्राइम नंबर होते हैं जिसके केवल दो ही फैक्टर हो, या तो वो खुद से डिवाइड हो या 1 से। तो प्राइम नंबर होता है 2, 3, 5 और 7। तो इनमें सबसे बड़ा प्राइम नंबर कौन है? 7 है। तो राइट आंसर हो जाएगा 7।
क्वेश्चन एट है, रेखा की लंबाई निश्चित होती है। रेखा का मतलब होता है line, length of line is fix. तो जो लेंथ लाइन होती है इसकी लेंथ फिक्स नहीं होती, ये होती है लाइन। यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको, इस टाइप से जो देखने को मिलती है इसको बोलते हैं हम लाइन सेगमेंट, इसको बोलते हैं लाइन सेगमेंट। और ये होती है रे। तो इसमें जो है रे और लाइन की फिक्स लेंथ नहीं होती, लाइन सेगमेंट की फिक्स लेंथ होती है। तो ये कह रहा है कि लाइन की फिक्स लेंथ है, तो इसमें क्या आ जाएगा यहाँ पे फॉल्स, क्योंकि लाइन को हम कितना भी बढ़ा सकते हैं। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नाइन, सिक्स टू सेवन फोर थ्री, इनसे यहाँ पे क्या बनाना हमें, इनका केवल एक बार प्रयोग करते हुए पांच अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या बनानी है। तो अगर जब छोटी सबसे बड़ी बनाएंगे तो बड़े नंबर पहले लिखेंगे, तो सबसे बड़ी संख्या बनेगी seven six four three two और सबसे छोटी बनेगी two three four six seven. अगर यहाँ पे जीरो आ जाता, अगर टू फाइव जीरो सेवन आ जाता तो हमें क्या करना पड़ता, ग्रेटेस्ट संख्या तो ये बनती लेकिन छोटी संख्या ये नहीं बनेगी, क्योंकि से जीरो को हम पहले नहीं लिख सकते, तो छोटी संख्या बनेगी टू जीरो फाइव सेवन। तो make the largest and smallest five digit number, तो लार्जेस्ट नंबर है सेवन सिक्स फोर थ्री टू और स्मॉलेस्ट नंबर है two three four six seven. Question ten, ten thousand का पूर्ववर्ती व परवर्ती बताइए। पूर्ववर्ती का मतलब होता है पहला, तो इसमें से एक माइनस करेंगे नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। परवर्ती इसका मतलब बाद का, तो उसमें एक जोड़ देंगे। इंग्लिश में प्रीडिसर और सक्सेसर बताने, प्रीडिसर का मतलब उससे पहले वाला नंबर एक माइनस करेंगे टेन थाउजेंड में से, सक्सेसर में एक ऐड करेंगे तो इसमें टेन थाउजेंड में एक ऐड करेंगे ten thousand one. Question eleven, four eight और ट्वेल्व का जो है सारा गुणनखंड लिखिए, यानी कि कॉमन फैक्टर आपको बताना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं find the common factor of, तो फोर के फैक्टर बनेंगे वन टू फोर, एट के जो फैक्टर होते हैं होते हैं वन टू फोर एट, यानी किस किस से डिवाइड होता है ये सभी, और ट्वेल्व के जो फैक्टर होते हैं वन टू थ्री फोर सिक्स और ट्वेल्व। तो इन सभी में जो कॉमन फैक्टर की बात करें तो देखो एक तो सभी में वन आ रहा है, एक सभी में टू आया हुआ है और एक सभी में फोर आ रहा है, तो कॉमन फैक्टर बनेंगे वन टू और फोर। क्वेश्चन ट्वेल्व वह है सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसको छः, पंद्रह और अठारह से भाग देने पर प्रत्येक दिशा में पाँच शेष बचे। यानी कि ऐसा नंबर बताना है जिसको छः, पंद्रह और अठारह से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर पाँच बचेगा। तो पहले हम वो संख्या निकाल लेते हैं जो इनसे भाग होगी। तो इनसे जो भाग होती है वो इनका क्या होता है, एलसीएम। तो यहाँ पे मैंने लिख लिया सिक्स, फिफ्टीन और एटीन। तो सबसे पहले टू से डिवाइड किया तो सिक्स के नीचे थ्री आ गया, यहाँ पे फिफ्टीन और ये नाइन, क्योंकि फिफ्टीन का फिफ्टीन रहेगा, एटीन का नाइन। फिर टू से डिवाइड नहीं होगा, थ्री से करेंगे तो यहाँ पे वन, यहाँ पे फाइव और यहाँ पे थ्री। फिर थ्री से करेंगे तो वन, फाइव और वन, और लास्ट में करेंगे किससे, फाइव से, वन वन वन। तो यहाँ पे एलसीएम आएगा two multiply three multiply three multiply five. तो ये आप देख सकते हैं कितना आएगा, नाइन्टी। नाइन्टी एक ऐसा नंबर है जो छः से भी डिवाइड होगा, पंद्रह से भी होगा, अठारह से भी होगा, लेकिन रिमाइंडर पाँच बचना चाहिए।
तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर फाइव को क्या करना पड़ेगा, ऐड। तो इसका मतलब यहाँ पे जो नंबर है वो नाइन्टी है, इसमें मैं फाइव ऐड करूँगा कि क्या हो जाएगा नाइन्टी फाइव। तो ये वो नंबर है जो क्या होगा, सिक्स से फिफ्टीन से और एटीन से डिवाइड हो जाएगा और यहाँ पे इसमें रिमाइंडर क्या बचेगा, फाइव। अगर आप नाइन्टी फाइव को डिवाइड करके देखेंगे ना, छः से करेंगे तो भी फाइव रिमाइंडर बचेगा। ये अगर आप फिफ्टीन से करेंगे, फिफ्टीन छः पे करेंगे नाइन्टी, यहाँ पे फाइव बच गया। अगर आप इसको एटीन से करेंगे, नाइन्टी फाइव को अठारह पंजे नब्बे, तो भी फाइव बचेगा। सिक्स से करेंगे तो देखिए सिक्स वन जा सिक्स, कितना आएगा थर्टी फाइव, सिक्स फाइव जा थर्टी, हर एक में फाइव रिमाइंडर बचेगा। तो इसका मतलब नाइन्टी फाइव इसका क्या राइट है आंसर। तो आपके लिए मैं यहाँ पे क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ, आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, यानी कि स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर, आपको स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर बताना है, लेकिन वो नंबर कैसा होना चाहिए, prime number, smallest two digit prime number, यानी कि दो अंकों की सबसे छोटी प्राइम संख्या। प्राइम का मतलब होता है अभाज्य, अभाज्य जो संख्या होती है वो आपको बतानी है और दो अंकों की होनी चाहिए, ये याद रखना आपको। तो दो अंकों की सबसे छोटी अभाज्य यानी कि प्राइम नंबर बताना है और कमेंट सेक्शन में बताना इसका जरूर आंसर, ताकि मुझे पता चले आपको कितनी नॉलेज है। यहाँ तक वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और भी वीडियो देखनी है तो मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो इस कोने में वेबसाइट का नाम मिल जाएगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching.